आज के इस वीडियो में 5 ऐसे हैबिट्स के बारे में हम जानने वाले हैं अगर ये हैबिट आपके अंदर है तो आपके चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं कि फोज की वर्दी जो है आर्मी का भरती होने का जो सपना है आपका जल्द पूरा हो सकता है क्योंकि जिन युवाओं में ये है 5 ऐबिट देखी गई है उनके चांसेस ज़्यादा बने हैं फोज में भरती होने के जो हमारा 5 to 6 एल्स का जो एक्सपिरियंस है जो साथ से अधिक सेना रेली भरतियों में गया हूँ जो हमारे बच्चे सेलेक्ट हुए है उन सभी का अवर ओल जो स्टेडी है पूरा जो निचोड है इस वीडियो में हमने 5 पॉइंट्स में कवर किया है और आपके लिए काफी इन्फोर्मेटिव है अगर आपको गोलचीवर्स अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करें औ और पूरा वीडियो देखने के बाद आप वीडियो को लाइक जरूर करते जाएं let's start with the first point mentor आपका mentor होना जरूरी है साधारन भासा में आपका एक गुरू होना जरूरी है हमारे भी गुरू है करनल रामुतार सिंग जी मैं भी उन से काफी inspired होता हूं वो मुझे काफी motivate करते हैं और कुछ actions लेने में मुझे मदद करते हैं mentor हो रखना एक अच्छा गुन माना जाता है और जो आपको motivate करे ऐसा गुरू आपका होना चाहिए जो आपको एक right direction दे आपको क्या करना है कैसे तयारी करनी है जिससे आप inspired हो आपका एक mentor होना चाहिए यह mentor आपका दोस्त हो सक हो सकता है चाचा ताउ का लड़का हो सकता है कोई भी हो सकता है जो आपको guide करें आप एक ऐसा mentor जरूर रखे जो आपको सही तरीका बताए फोज की तैयारी करने का आप मुझे भी रख सकते हैं mentor आप मुझे contact कर सकते हैं मैं आपका mentor जरूर बनूँगा यह मेरा सोभाग्य ह Let's continue our second point challenge देना और एक challenge accept करना अपने आप में एक अच्छी quality माने जाती है और जिन युवाओं में यह quality देखी जाती है वह बच्चे औरों से अलग होते हैं उनका motivational level जो होता है काफी high होता है अगर आप में यह quality है यह habit है तो आपके chances ज्यादा बन जाते हैं कि आप फोज मे जल्दी भरती हो सकते हैं अगर आप में यह quality नहीं है तो जल्द से जल्द implement करें और अपना motivational level increase करें Let's continue our third point सुभह उटके अपना task complete करना वह एक अच्छे गुन माने जाते हैं और कई युवाओं की आदत होती है कि रात को text कर रहे है girlfriend से वीडियोस देख रहे हैं गेमिंग कर रहे हैं और next day उट नहीं पाते और उटने के बाद सोचते हैं कि अरसाम को running complete कर लूँगा उसके अगले दिन running complete कर लूँगा अगर ऐसे गुन आपके है तो आपके chances कम बनते हैं कि आप forge में select हो पाओगे जिस दिन आपने जो task रखा है यह task आपका running का schedule है और यह task आपका सुबह उठने का है अपना जो schedule आपने रखा है जो आपने task निर्धारित किया है उस task पे एकदम focused होकर एकदम जुनून से आपना task complete करना चाहिए let's continue our fourth point they don't get scared जो बच्चा race qualified करता है जो भरती में select होता है वो कभी घबराता नहीं है अगर आप भी घबराते हैं तो आप में यह quality नहीं होने चाहिए कई बच्चों में देखा गया है जब वह ग्राउन पे होता है तो ऐसे दूजर लग जाता है डरता है अंदर से और tension ले लेता है उसकी सांस से पहले ही फूर ले लग जाती है और वह competition से पहले ही भार हो जाता है आप में यह quality नहीं होने चाहिए इस video को देखने के बाद जर अगर आज आप 10 लड़कों के बीच में दोड कर रहे हो और इसमें पहले नमबर पे आ रहे हो तो आपके दिमाग में ऐसा चलना चाहिए कि 200 से 300 बच्चे के बीच में मैं दोडू और मुझे उनसे आगे निकलना है अपना समय कम करना है तो आप सभी को खुद से competition लड़ना है और पहले आप सभी को अपना रनी का समय कम करना है उसके बाद आप सभी को दूसरे युवाओं के साथ दोड करने का try करना है competition लड़ना है अधिक से अधिक युवाओं से आप दोड करने का try करें उनके साथ competition लड़े और जिन युवाओं में यह गुंड देखा जाता है और जो competition लडने के लिए हमेशा active रहता है उन में ज़्यादा chances बनते हैं कि वह आगे सफल होगा भरती होने का सपना उसका पूरा होगा यह जो five points थे जो five habits थे जिन युवाओं में देखे गए हैं वह जरूर सेना में भरती होते हैं जो कि आप सभी को भी समझ में आ गया होगा आसा करता हूँ कि मेरा जो वीडियो है आपको पसंद आया होगा तो आज इस वीडियो के माद्यम से हम आपको अलवीदा कहते हैं और इसी तरह आपके लिए नया motivational वीडियो लेके रोटेंगे चलो आज के लिए बाई बाई